Dear students, third language Hindi में आज हम अपना अगला टॉपिक पढ़ते हैं। सबसे पहले हम सुमंजरी पुस्तक से पढ़ेंगे अपना टॉपिक। पिछले वीडियोस में हमने छोटी ई और बड़ी से बनने वाले शब्द पढ़े थे। आज हम उन्हीं का अभ्यास यानी कि एक्सरसाइज प्रश्न उत्तर हल करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। नंबर वन में देखिए क्या लिखा है। बोल बोल कर पढ़े और अंतर समझे। यहाँ पर पहले छोटी ई और उसके बाद बड़ी ई से बनने वाले शब्द दिए गए हैं और हमें अंतर पढ़ के समझना है। सबसे पहले है छोटी ई की मात्रा तो हमें आ की मात्रा, पिता। फिर है प में बड़ी की मात्रा तो हमें आ की मात्रा, पीता। तो पहले शब्द का अर्थ है पिता यानी कि फादर, पापा, और दूसरे पीता का अर्थ है पीना यानी कि पानी पीना। उसी तरीके से और भी शब्द है मिल, मील, किला, कीला, दिन, दीन, बिना, बीन, शिला, शील, खिल, खील, पिटना, पीटना। तो यहाँ पे हमने छोटी और बड़ी से बनने वाले शब्दों में अंतर देखा। इसके नीचे देखिए नंबर टू में है, टोकरी में छोटी ई और बड़ी ई की मात्रा के शब्द मिल गए हैं, इन्हें अलग अलग टोकरियों में लिखें। यहाँ पर छोटी ई और बड़ी ई के शब्दों को अलग अलग टोकरी में लिखना है। सबसे पहले हम छोटी ई के शब्दों को देखते हैं। गिलास, छिलका, किताब, टिकट, विमान। अब बड़ी वाले शब्द देखें। नाशपाती, शरारती, महीना, कमीज़, ककड़ी। तो ये हमने छोटी और बड़ी की मात्राओं को अलग अलग करके लिख लिया। अब नंबर थ्री में देखिए सही क्या है। यहाँ पर जो सही ऑप्शन है उस पर हमें सही का निशान लगाना है। मितसा ने बजाया सितार, चिड़िया लाई चावल, चिड़िया ने बनाई खिचड़ी, गिलहरी बजा रही थी ताली। तो यहाँ पे हमने इसे किया। इसके बाद हम नंबर चार में देखेंगे, इन अक्षरों से बनने वाले एक एक शब्द लिखे। यहाँ पर छोटी ई और बड़ी ई से मिल से शब्द बनाने हैं हमें। सबसे पहले है ली, लीची। फिर है गी, गिलहरी, नी, नीम, टी, टिकट, खी, खीड़ा, री, रीता। तो यहाँ पे इन अक्षरों से हमने शब्द बनाया। नंबर पाँच में देखिए क्या है। चित्र देखकर शब्द पहेली पूरी करो। यहाँ पर चित्र दिए गए हैं और शब्द पहेली है, उसे हमें लिख देना है। सबसे पहले है तकिया, गुड़िया, गिलास, सरिता, दीपक, कमीज़। तो यहाँ हमने शब्द पहेली पूरी कर लिए। नंबर छः में देखिए क्या है। मिलते जुलते शब्द लिखे। यहाँ पर कुछ शब्द लिखे गए हैं, उनसे मिलते जुलते दो दो शब्द हमें लिखने हैं। सबसे पहले है बाजा। बाजा से मिलता जुलता शब्द है राजा, आजा। उसी तरीके से दिल, खिल, हिल, कील, मील, झील, ताली, थाली, नाली, दिया, लिया, किया, मकड़ी, लकड़ी, ककड़ी। तो यहाँ पे हमने मिलते जुलते शब्द पूरे किए। उसके बाद नंबर सेवन में क्या है? नीचे दिए गए चित्रों को देखकर उचित स्थान पर छोटी ई या बड़ी ई की मात्रा लगाकर चित्र का नाम पूरा करें। यहाँ पर चित्र है और उनको देखकर हमें सही जगह पर छोटी ई या बड़ी ई की मात्रा जोड़कर शब्द बनाना है। सबसे पहले है घड़ी, सितार, हाथी, साइकिल। फिर है पपीता, मछली, डाकिया, हिरन। तो यहाँ हमने अपना अभ्यास पूरा किया, एक्सरसाइज हमने सॉल्व कर लिया। उसके बाद हम अगला टॉपिक पढ़ते हैं। अगला टॉपिक हम अपनी नन्ही कविता है पुस्तक से पढ़ेंगे। आज हम एक कविता पढ़ेंगे जिसका नाम है घड़ी। तो आइए इसको हम पढ़ते हैं, ध्यान से सुनिएगा आप सभी। घड़ी टिक टिक करती हाथ घुमाती, हमको है यह बात बताती, शीत रहे या तपता घाम, करो समय पर सारे काम। एक बार फिर से पढ़ती हूँ। टिक टिक करती हाथ घुमाती, हमको है यह बात बताती, शीत रहे या तपता घाम, करो समय पर सारे काम। ये कविता आप सभी पढ़िएगा। इसके बाद हमारा होमवर्क है। देखिए पहला होमवर्क क्या है। अभ्यास एक से लेकर सात तक अपनी कॉपी में लिखिए। अभी हमने जो एक्सरसाइज सॉल्व किया उसे वन से लेकर सेवन तक आप सबको अपनी कॉपी में लिखिएगा। नंबर दो है, घड़ी कविता अपनी कॉपी में लिखिए और याद कीजिए। अभी हमने जो घड़ी कविता पढ़ी है उसे आप अपनी कॉपी में लिखिएगा और साथ में याद भी कीजिएगा। तो बच्चों, यह है हमारा आज का होमवर्क। धन्यवाद।